Hello friends, welcome to my channel TAIYARIUPSC and UPPSC. Today we will discuss about communication important topic related to UGC NET first paper. तो यहाँ पे हम इस वीडियो में Communication यानी संचार का ये अंतिम और संपूर्ण सिलेबस का वीडियो होगा। इसके पहले हमने दो वीडियो बना रखा था जिसमें आपको संचार के प्रकार, संचार के उद्देश्य, संचार की प्रकृति यानी कि जो UGC NET के सिलेबस में दिया गया था उससे हमने लगभग आधा कवर कर लिया था। संचार के प्रकार तक हमने देख लिया था। तो संचार के प्रकार को हम लोग दो आधारों पे देखे थे, एक तो व्यक्तियों की संख्या के आधार पे, दूसरा संगठन प्रणाली के आधार पे, उसका डिस्कशन किया गया था। और इस वीडियो में हम देखेंगे संचार की बाधा, अवरोध और जो विभिन्न प्रकार के Communication के संस्थान है भारत में, प्रभावी कक्षा संचार क्या होता है, सूचना प्रसार संचार, और ये जो प्रसार भारती बोर्ड है, प्रसार भारती है, आकाशवाणी, दूरदर्शन, विभिन्न प्रकार के फिल्म इंस्टीट्यूट जो इंडिया के हैं उसके बारे में देखेंगे। वहाँ से हर बार एक या दो प्रश्न मिल जाते हैं। तो इस पूरे यूनिट से पांच प्रश्न निश्चित आने हैं, जहाँ पे एक निश्चित रहता है कि संचार की बाधा से रिलेटेड रहता है। तो चलिए यहाँ पे हम देखेंगे टोटल वीडियो, ये महत्वपूर्ण है। इसके बाद वाले वीडियो में हम 120 प्रश्न जो प्रीवियस ईयर पेपर में आए हैं और 2004 से लेके 2017 तक का देखेंगे। उसमें SET का भी पेपर देखेंगे जो स्टेट लेवल पे होता है। तो चलिए यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप इस चैनल के नए व्यूअर हैं तो सबसे पहले इस चैनल को SUBSCRIBE करिए, प्रेस करिए बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट VIDEOS के अपडेट पाने के लिए। और आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो। और इसको शेयर करना एकदम मत भूलिएगा, क्योंकि नेक्स्ट जो टॉपिक होगा उसमें हम 120, 120 जो प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन है उसको सॉल्व कराएंगे। और साथ ही जो इसके बाद वाला होगा उसमें भी 120 होगा जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे और most expected UGC NET first paper के टॉपिक के वीडियो बनाए जाएंगे कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो आपको रिपीट करना है, रिवीजन करना है जिसका। चलिए इसमें हम देखते हैं संचार की बाधा। संचार की बाधा जो ये किस प्रकार से हो सकती है इसके बारे में कि संचार प्रक्रिया में बाधा या रुकावट एक प्रकार का ये अवरोध माना जाता है जो संदेश के प्रभाव को क्षीण या कमज़ोर कर देता है। इस बाधा के कारण संदेश को ग्रहण करने व उसके अर्थ को समझने में प्राप्तकर्ता को समझाने में संप्रेषक को कठिनाई होती है। इसमें फीडबैक भी विकृत रूप में मिलता है। तो इसमें इसका ये फाइनली हम ये कह सकते हैं कि संज्ञानात्मक आंकड़ों के प्रेषण में जो मुख्य रुकावट या बाधा होती है वही संचार बाधा कहलाती है, अवरोध कहलाता है। यह किन आधारों पे हो सकता है रुकावट? तो इसे कई वर्गों में डिवाइड किया गया है। एक तो ये भाषा संबंधी बाधा हो सकती है, दूसरा संगठनात्मक है, तीसरा भावात्मक है, चौथा भौतिक है, पांचवा है व्यक्तिगत बाधा और छठे में अन्य बाधाएँ हैं। तो भाषा संबंधी जो बाधाएँ होती हैं, पहली देखिए यहाँ पे भाषा संबंधी बाधा। भाषा संबंधी बाधा में संचार के लिए भाषा अनिवार्य एक माध्यम होता है। यदि भाषा का प्रयोग ध्यानपूर्वक नहीं किया गया तो संचार को अवरुद्ध कर देती है, यानी कि अधूरा भाषा या अस्पष्ट भाषा, असामयिक भाषा, यानी कि यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी और भाषा को समझता है, आपने किसी और भाषा का यूज किया तो वो भी एक प्रकार की संचार की बाधा होगी। जैसे हिंदी वाले को इंग्लिश मीडियम में जो Communication वो प्रॉब्लम होती है, तो यही इसीलिए Communication बैरियर होती हैं ये। नेक्स्ट में देखिए संगठनात्मक बाधा। संगठनात्मक बाधा के अंतर्गत जैसे संचार कार्यों की संरचना को एक सूत्र में पिरोने के लिए ऐसी व्यवस्था की गई, लेकिन संचार के कुछ तत्व होते हैं, श्रृंखलाएँ प्रक्रिया होती हैं जो अनेक बाधाओं को उत्पन्न करती हैं। जैसे ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स में नॉइज़ है यानी शोर है, समय दूरी है, मार्गस्थ हानि है और भय है, लक्ष्यों का विवाद है, घटिया रखरखाव है, poor maintenance, in insufficient period of adjustment यानी कि अपर्याप्त संतुलन काल है। तो विभिन्न प्रकार के ये बाधा इससे रिलेटेड होते हैं। नेक्स्ट देखिए भावात्मक बाधा। भावात्मक बाधा से मतलब है कि व्यक्ति के दृष्टिकोण, नज़रिया इत्यादि में कमी पाए जाने से, क्योंकि संचार मूलतः दोनों पक्षों यानी कि प्रेषक, सेंडर और रिसीवर की मानसिक दशा पर निर्भर करता है। भावनात्मक अवरोध में अल्प धारणशीलता, चयनात्मक दृष्टिकोण, संचार अविश्वास और अनावश्यक मिश्रण या विरूपण, अपरिपक्व मूल्यांकन आदि इसमें सम्मिलित किया जाता है। भौतिक बाधा के अंतर्गत ऐसी बाधाएँ या अवरोध शामिल किया जाता है जिसके द्वारा विभिन्न प्रकार के दोषपूर्ण अवरोध उत्पन्न, जैसे किसी कार्यालय में टाइप किए जाने वाली जो मशीन है, टाइपिंग मशीन की आवाज़ हो गई, और यदि संचार चल रहा है तो उसके मध्य में चाय या कॉफ़ी, तो ये भी एक प्रकार की बाधा हो जाती है। और डेस्क जैसे जिस पे आप बैठे हैं, बार बार हाथ से पेन को डेस्क को बजा रहे हैं, तो ये भी बाधा ही है। नेक्स्ट देखिए व्यक्तिगत बाधा। व्यक्तिगत बाधा में उच्चाधिकारियों के द्वारा उत्पन्न बाधा होती है और अधीनस्थ कर्मचारियों के द्वारा उत्पन्न बाधा होती है। जैसे इसमें ये अंतःवैयक्तिक संबंधों की एक प्रक्रिया होती है संचार, तो प्राप्तकर्ता के मध्य ये विभिन्न मात्राओं या विभिन्न स्तर के मध्य विद्यमान होता है। उनके शारीरिक हाव भाव, अंग विच्छेद, एक संदेश को वास्तविक स्वरूप में बदलने की क्षमता, साथ ही साथ एक संगठन में स्थिति, पद, अधिकार संबंधी कटाव या विरोध को एक सामान्य घटना है। ये बातें जो है व्यक्ति के व्यक्तिगत हित व व्यक्तित्व से संबंधित होती हैं। अब जैसे उच्च अधिकारियों के बीच बाधा है तो इसमें व्यवहार, एटीट्यूड आ जाता है, फियर, प्रॉपर मीडियम हो गया, लैक ऑफ टाइम यानी समय अभाव। अधीनस्थ की बाधाएँ जो होती हैं वो संचार की अरुचि माने यानी कि अनिच्छा, उचित प्रेरणा का अभाव, डिफेंसिव डिफेंसिव Communication. अन्य बाधाओं में आपका जैसे सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले विभिन्न प्रकार की बाधाएँ सम्मिलित हैं। तो अब देखिए इन बाधाओं को हम दूर कैसे कर सकते हैं। ये अच्छे Communication करने के लिए ये जो संचार की बाधाएँ, Communication बैरियर, इसको दूर करना होता है। पहले तो हमको ये करना चाहिए संचार के जो उद्देश्य हों वो स्पष्ट हों, श्रोता को सामान्य जानकारी हो, सरल व स्पष्ट भाषा का प्रयोग किया जाए, कोशिश किया जाए कि शोर कम हो, कक्षा में शोर कम हो, संदेश अधूरा ना होकर पूर्ण होना चाहिए जिससे प्राप्तकर्ता को रुचि बनी रहे, शारीरिक भाषा का प्रभावशाली प्रयोग होना चाहिए और एक अनुकूल वातावरण उत्पन्न होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए प्रभावी कक्षा संचार, यहाँ से इम्पोर्टेंट है ये classroom Communication, effective classroom Communication. इसमें एक शिक्षक के द्वारा प्रभावी संचार बनाने के लिए सबसे पहला ये कार्य होता है कि उसे अनुशासन बनाना चाहिए कक्षा में। कक्षा में विषय की जो शिक्षक है उसे विषय की संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए और शिक्षक का एकमात्र लक्ष्य विद्यार्थियों का हित होना चाहिए। शिक्षक कक्षा में लोकतांत्रिक मूल्यों को स्थापित कर सहज और सरल भाषा में उत्तर दे जिससे कि विद्यार्थी संतुष्ट हो सकें। उपयोगितावादी संचार हो, शिक्षक एनकोडर्स होता है, विद्यार्थी डिकोडर होते हैं। कक्षा संचार एजुटेनमेंट थ्योरी पर, एजुटेनमेंट सिद्धांत पर आधारित हो और कक्षा का जो संचार हो विद्यार्थियों पर केंद्रित हो। और नेक्स्ट देखिए यहाँ पे सामूहिक संप्रेषण पे जोर दिया जाए। शिक्षक का विद्यार्थी से संवाद जो होता है उसे एम्पैथी कहते हैं, यानी तदनुभूति कहते हैं। कक्षा संचालन व्याख्यान विधि के द्वारा हो और सकारात्मक कक्षा संप्रेषण का परिणाम अनुनय होता है। क्या होता है? अनुनय। नेक्स्ट देखिए सूचना प्रसारण मंत्रालय जो विभिन्न प्रकार की सरकारी सूचनाओं का प्रसारण करता है, प्रेस फिल्मों का या विभिन्न प्रकार के नियम विनियम से संबंधित नाटक, संगीत, नृत्य आदि के माध्यम से लोगों को सूचना उपलब्ध कराने का ये प्रभावी भूमिका निभाता है, जैसे पर्यावरण संरक्षण हुआ आदि के माध्यम से।
अब इस नेक्स्ट है प्रसार भारती। प्रसार भारती की स्थापना ये तेईस नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को की गई थी। आकाशवाणी और दूरदर्शन इसके दो मुख्य घटक हैं। डीटीएच डायरेक्ट टू होम सेवा ये 2004 में चालू की गई थी प्रसार भारती के द्वारा। प्रसार भारती का उद्देश्य क्या है, पहले ये जान लिया जाए कि इसका उद्देश्य ये होता है कि जो शिक्षित हुआ इसके माध्यम से लोगों को शिक्षित करना, मनोरंजन कराना, विभिन्न प्रकार के सरकारी योजनाओं का प्रसारण करना, महिलाओं, युवा, वृद्ध संबंधी लोगों के जो हित में जानकारियाँ उसको उपलब्ध कराना, साथ ही युवाओं के मामले में भी पूरा ध्यान रखना, सामाजिक न्याय को बढ़ावा देना आदि इनका प्रमुख कार्य या उद्देश्य है। नेक्स्ट है प्रसार भारती बोर्ड। प्रसार भारती बोर्ड में देखिए, इसको, इस बोर्ड को संचालित करने के लिए एक अध्यक्ष, एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी, एक वित्त सदस्य, एक कार्मिक सदस्य और एक छह अंशकालिक सदस्य होते हैं। साथ ही एक जो है व्यक्ति सूचना प्रसारण मंत्रालय से संबंधित होता है और एक और इसमें आकाशवाणी और दूरदर्शन के जो महानिदेशक हैं वो भी सम्मिलित किए जाते हैं। अध्यक्ष जो है ये अंशकालिक सदस्य होता है, इसका कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले हो यह होती है। और जो अन्य सदस्य हैं वो पाँच साल या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो। और जो वित्त और कार्मिक सदस्य होते हैं इनका कार्यकाल छः वर्ष होता है। ये जो है इनका कार्यकाल छः वर्ष होता है या बासठ वर्ष की आयु जो पहले होती है। प्रसार भारती की स्थापना ये बोर्ड की, ये एक्ट 1990 के अकॉर्डिंग ये ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया हुआ था। नेक्स्ट देखिए इसमें आकाशवाणी। आकाशवाणी आकाशवाणी ये रेडियो के आविष्कार के कुछ वर्ष बाद जो है भारत में रेडियो का प्रसारण मुंबई, कोलकाता, चेन्नई शहरों में हुआ। जून 1923 में मुंबई में एक रेडियो की स्थापना की गई। फिर जुलाई, तेईस जुलाई 1927 को मुंबई और कोलकाता में दो ट्रांसमीटरों की स्थापना की गई। 1936 में ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना की गई और 1956 में ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी नाम दिया गया था। यानी आकाशवाणी की स्थापना कब हुई? 1956। ये है आकाशवाणी। आगे देखिए इसका जो वाक्य है, ऑल इंडिया रेडियो का ध्येय वाक्य है वो बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय, ये भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट देखिए आकाशवाणी चैनल, विभिन्न प्रकार के आकाशवाणी चैनल जो चलते हैं। राम रागम, रागम इसकी स्थापना 26 जनवरी 2016 को की गई थी। यह स्पेशली 24 घंटे हेतु शास्त्रीय संगीत के प्रसारण हेतु इसकी शुरुआत की गई थी। एफएम रेनबो, एफएम रेनबो 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को यह चालू किया गया और यह हिंदी, अंग्रेजी और अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में यह प्रसारण करता है। यह एक आधुनिक रेडियो चैनल है जिसे आकाशवाणी द्वारा युवाओं पर फोकस करते हुए चालू किया गया था।
रेडियो में एफएम स्टेशन का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह मनोरंजन, सूचना और अंतर संवाद का प्रसारण करना होता है। नेक्स्ट है दूरदर्शन। दूरदर्शन ये 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को दिल्ली में चालू किया गया। 1965 में दूरदर्शन पर ऑल इंडिया रेडियो का एक अंग नियमित दैनिक प्रसारण की शुरुआत की गई, जिसे जो समाचार आता है। इसकी पहली न्यूज़ रीडर रीडर थी प्रतिमा पुरी। 1972 में अमृतसर और मुंबई में स्थापना की गई, ये भी पूछा जा चुका है अमृतसर में कब हुई थी। और उन्नीस सौ बयासी से रंगीन प्रसारण चालू किया गया। उन्नीस सौ चौरासी से ये दूरदर्शन ने अपना प्रसारण करना चालू किया, अन्य क्षेत्रीय कार्यालय चालू किए। वर्तमान में Doordarshan free to air DTH के माध्यम से चल रहा है। और नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए 26 मई 2015 को डीडी किसान चैनल की शुरुआत की गई थी। अब नेक्स्ट है विभिन्न प्रकार की समाचार एजेंसियां। पीटीआई है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ये रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड हुई थी, पंजीकृत हुई थी। एक फरवरी उन्नीस सौ उनचास को इसने कार्य प्रारंभ किया और भारत की सबसे बड़ी न्यूज़ एजेंसी बन गई। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए PIB, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, पत्र सूचना कार्यालय, 1919 में यह स्थापित किया गया था। इसके आठ क्षेत्रीय कार्यालय चेन्नई, हैदराबाद, मुंबई, चंडीगढ़, गुवाहाटी, लखनऊ, कोलकाता और भोपाल हैं। चौंतीस इसके शाखा कार्यालय हैं। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। यह हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और तेरह अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में प्रसारण करती है। यूनाइटेड न्यूज़, नेक्स्ट है यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया, यह संवाद समिति है। उन्नीस सौ उनसठ दिसंबर में 21 मार्च 1961 से यह कार्य प्रारंभ किया और उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना की गई थी। यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया ने सर्वप्रथम विश्व में उर्दू समाचारों की आपूर्ति की। NAM, non align movement news network, इसका गठन 2005 में किया गया। मलेशिया की एजेंसी है जिसका नाम है बरनामा, ये कुआलालंपुर में है, जो इसे रेगुलेट कर रही है। गुट निरपेक्ष एजेंसियों के मध्य इसका स्थापना का श्रेय ये था, उद्देश्य ये था कि जो विभिन्न प्रकार के एजेंसियां हैं उसमें समाचार और फोटो को साझा करना होता है। इसकी जो भाषा है ये अंग्रेजी, फ्रेंच, स्पेनिश और अरबी है। भारतीय प्रेस परिषद, ये लिखा है भारतीय प्रेस परिषद, प्रथम प्रेस आयोग के द्वारा इसको बनाने की सिफारिश की गई थी। पहली बार 4 जुलाई उन्नीस को स्वायत्त और अर्धन्यायिक संस्था के रूप में भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना की गई। कब? 4 जुलाई उन्नीस को। इसने 16 नवंबर उन्नीस से कार्य प्रारंभ कर दिया। पहले अध्यक्ष इसके सुप्रीम कोर्ट के जज जी आर मधोलकर जी थे। इसमें 28 सदस्य होते हैं।
प्रेस परिषद में 28 सदस्य होते हैं, 20 सदस्य समाचार एजेंसियों से होते हैं, पाँच दोनों सदनों से होते हैं और तीन साहित्य अकादमी या UGC bar council of India के सदस्य होते हैं। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और इसका जो भारतीय प्रेस परिषद दिवस मनाया जाता है सोलह नवंबर को। जनसंचार के राष्ट्रीय प्रलेखन केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई और भारतीय जनसंचार संस्थान की स्थापना 17 अगस्त 1965 को यूनेस्को के सहयोग से की गई। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। भारतेंदु हरिश्चंद्र पुरस्कार उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार जनसंचार, हिंदी में जनसंचार के लिए दिया गया। बाद में उन्नीस सौ बानवे से एकता नारी सम्मान बाल विषय हेतु जो प्रकाशित करता है उस पर लिखता है उसको दिया जाने लगा। सिनेमा से जुड़ी जो प्रमुख संस्थाएं हैं, राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम NFDC, national film development corporation, यह सूचना प्रसारण मंत्रालय के तहत कार्य करती है। 1975 में स्थापना हुई, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। राष्ट्रीय फिल्म लेखागार, national film archive of India, ये देखिए फरवरी उन्नीस में स्थापना हुई, इसकी हेडक्वार्टर पुणे में, पहले दिल्ली था। बंगलुरु, कोलकाता, तिरुवनंतपुरम क्षेत्रीय कार्यालय है। उन्नीस में ही इसकी स्थापना की गई थी। भारतीय फिल्म टेलीविज़न संस्थान एफ टी आई आई उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना की गई थी एफ टी आई आई की। और नेक्स्ट है सत्यजीत रे फिल्म और टेलीविज़न संस्थान, इसकी स्थापना 18 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को वेस्ट बंगाल में कोलकाता में की गई। यह भी सूचना प्रसारण मंत्रालय के तहत कार्य करता है। तो ये रहा है आज का बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो, Communication से रिलेटेड है और इसको आप अंतिम तक देखिए और next video भी आप देखिएगा क्योंकि इसी पे आधारित वहाँ पे प्रश्न आपको दिए जाएंगे। Thanks for watching my videos. Don't forget like, subscribe and share.